यह गाइज वाट्स आप इस यूर पीडी विद न्यू व्लॉग तो लेट्स टार्ट व्लॉग बहुत ही इंपोर्टन होने वाला है जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में एक पीडियाप बनाए थी और सब को शेयर किती कि मोधी के मोधी साहब की साथ बाते तो शायद बहुत ल साथ में मेरी 10 इंपोर्टन बाते बताने वालों आपको तो आखरी तक वीडियो जरूर देखे स्कीप मत करिए और बहुत ही इंपोर्टन होने वाला है और आपको वीडियो अच्छा लगेंगा तो सब के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और लाइक कमेंट करना मत भूलेगा और मुझे कंटेंट बताएगा तो लेट स्टार्ट जैसे कि मैंने सबसे पहले मोदी साब की साथ बाते बोलने का बता तो वो साथ बाते जो है वो अगर आपको फिर से चाहिए होंगी तो मेरा वाट्सप पर आप बोल सकते मैं शेयर करूंगा आपको तो सबसे पहली बात म घर के बुज़ूर्गों का ध्यान रखे तो गैस घर के बुज़ूर्गों का ध्यान रखने के लिए इसके लिए कहा था क्यूंकि उनकी इम्मेनिटी सिस्टेम जो है वो बहुत कमज़र होती है तो उनका ध्यान रखना अपना काम है तो उसलिए उन्होंने कहा था कि उनका आया है रामबा निला जे कि इस पे अपन इससे अपन कोरोना से बच सकते हैं तो इसलिए गाइज उन्होंने बहुत कहा था कि लोगडाउन और सोशल लिस्टंसिंग का पालन करें और बोत लोग अभी भी करनी रहें और हवे में ले रहें कि हमारे को नहीं होंगा यहां पे तो ग्रीन जोन है तो गाइज मैं बताना चाहता हो कि मैं अभी धुले में फिलाल तो यहां पे भी मैं वही सोचता था गाइज जो लोग सोचते देखी नहीं यहां पे तो ग्रीन जोन है तो रातो रात गाइज साथ पोजिट्व निकले और दीन में सुवा मर भी गया लोग और उसके साथ में दूसरा दीन जैसा निकलता है तो पंद्रा हो गए तो गाइज ऐसे हवे में मत लीजिए सोशल डिस्टंसि तो थर्ड बात यह है कि अपनी इम्मुनिटी बढ़ाने के लिए आयुश मंत्राले द्वारा दिये जाए गए नियमों का पालन करें तो गाइज यह जो मैं अभी इसके बाद में 10 बाते बताने वाला हो मेरी तो उसमें मैं इसको सब एक्स्प्लें कर चुका हूँ तो इसल अभी मैंने एक्स्प्लेनेशन आखरी में दे दिया तो आप उसको फॉलो कर सकते तो उसको भी मैं स्किप करूंगा तो फिब बात पाच्वे बात यह है कि जितना हो सकते उतनी गरीब परिवारों को देख रेक करें तो गाइज यह बात बहुत ही एहमियत रखती और इंप बहुत उनका जो टाय में बहुत बेकार गुजर रहा है जो मम्मी पापा रहते बच्चों को खाना खिलाते और खुद भूके रह रहे ऐसे भी मैंने बहुत देखे तो अपने जितना हो सके उतना गरीब परिवारों को देख रहे करना अपना काम है ऐसा नहीं है कि अपने पूरे पैसे उनको देदे क्योंकि अपन भी उसी फेस से निकल रहे अगर आपको हजार रुपे अगर रोज के मिल रहे होंगे तो आप 800 रुपे का यह आपका खर्चा करें और 200 रुपे गरीब को बाटे तो यह बेस्ट रहेंगा और उसके उसके साथ यह फिप पॉइंट जो है वो अभी श्लैकच चल यह इः और जितने भी धन्दे हो गाटे में चल रहें तो कोई भी सोचेंगा घाइस की अपने पैसे कल्से बचेंगे तो वह बहुत लोग हैं जो नोक्री निकाल रहे हैं अपने इंपलोईज को तो उनके पास में भी सोर्स नहीं है अपैसे क अमीरों मीडर क्लास में आते होंगे तो गाइज ऐसा है मत कीजिए नोकरी से किसी को मत निकालिए आपका अगर गुजारा रोज का 1000 रुपे में अगर आपको परिवार चला रहे होंगे तो गाइज आप 700-800 रुपे में चला है और 300 रुपे अपने एंप्लॉइस को दे और उ सुनिएगा कि डॉक्टर नर्से सफाई कर्मियों और पूलिस कर्मियों की जत करें गाइज यह बात बहुती हैम्याद रखते है क्योंकि यह भी एक यूमन है जैसे अपन है यह तो कोई सुपरमैन या कुछ है नहीं कि इनके पास में पावर है इनको भी हो सकता है गाइज यह तबीभी काम करें डॉक्टर सब पेशन को मैं चेक कर रहे हैं नर्सेस भी उनके help कर रही है यह 24 गंड़े काम करें पूलिस महां है मैं ने बहुत देखा है कि जो इंडिया में चालू है बहुत ही घटिया तरह घटिया तरह काम चलो है क्योंकि कोई-कोई मार अपना काम कर रहे है अपना फर्ज निवार यह तो उन पर पत्रा हो रहे है तो गाइस यह ऐसा मत कीज़े गाइस और एक तो मैंने यह सुना था पता नहीं हो फे गया सही है मैंने खाली सुना ही था कि डॉक्टर या नॉर्सेस पर कोई-कोई लोग ठूक रहे है यह चीज है करता है और यही सत झो पर आपको चाही होँगा तो मुझे साथ बाते मैं अभी क्लोस करता हूं और यह 10 बाते में बताने वाल rein वह स्टार्ट करूंगा सो गाईस लेस्ट टार्ट तो सबसे पहली पहली बात यह आपके हाथ तो होते रहे हैं इतलीस्ट क्योंटी सेकल्ड को भी दोना है तो हाथ दोते समय अपने को ध्यान रखना है कि पूरी अच्छी तरीके से धोना है और आपने सोचा होंगा कि मैंने घड़ी पढ़ी है तो मैरी घड़ी वाटर्पूप है तो डेशन मत लेना और डैप को अगर जब आप ओपन कर रहे तो ऐसे ओपन करना है है और अपनीं कर सकते आप फर गरपे मत करिए कि अपने घर पर हाथ दो सकते जितने टाइम हो सके अगर बाहर जाते हैं तो मैं sanitizer लेके जाए और जहाँ पर ज़रूरत है वहाँ पर sanitize कर लें तो अच्छा रहेंगा बेटा रहेंगा तो दूसरी बात देखेंगे उठते बाराबर fresh होने के बाद अपने को काड़ा पीना है काड़ा पीने के लिए अपने को सबसे पहले हल्दी लेना है थोड़ा सा मीरा लेना है तुलसी के पत्ते अद्रक लवंग दालचिनी सुन्ट और थोड़ा सा हनी लेना है इसको सबको पानी में डालके 20 या 30 सेकंड तक होने देना और छान के पीना है और इसके साथ साथ आप ग्रीन टी का भी यूज़ कर सकते हो यह बहुत फायदे मनते और एंटियोक्सिडंट मानी जाती है तो ग्रीन टी भी आप दिन से दो या तीन बार पी सकते हो बहुत सहथ के लिए अच्छा है इसमें कुछ भी नहीं करना पड़ता है खाली गरम पानी करना पड़ता है और उसके बाद में यह जो इसका सैसे है वो गरम पानी में भीगो के रखना पीस या 30 सेकंड और पी लेना है बहुत अच्छा रहता है शेहत के लिए अब पाड़े को ऐसे उबलना है और थोड़ा पानी जो हो कम होने दिना आ उसका उसके बाद में छान के पी लेना है बहुत सहथ के लिए फायदेवन रहेंगा तो जाएंगे अभी तीसरी बात के उपर तीसरी बात तो ये है कि अगर अपने आसपास कई चाउन प्राश मिलता होंगा तो चाउन प्राश लेके आईए ये इमनेटी सिस्टीम जैसे रोग प्रदीगार शम्दा बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा है और यहाँ लिखा भी है जैसे कि क्लीनिक प्रमानी तो आपके घर में सबको एक टीस्पून खाने को दीजिए जब आप काड़ा पिते उसके 10 मिनिट बाद तो बहुत 320-325 रुपर में आ जाएंगा आधा किलो खाये बहुत अच्छा रहेंगा तो गाइस चौथी बात यह है कि अभी जब भी आपन खाना बना रहे तो खाना बनाते समय हिंग हिंग और हलनी का जितना ज्यादा यूज़ कर सकते उतना ज्यादा करो सेयत के लिए बहुत शाही तो पाचवी बात घर से जितना निकलना अवाइड हो सके उतना कम निकले और अगर अपने को जाना ही है most important है तो फिर एक ही इंसान जाए बेटर रहेंगा तो शटी बात अगर आपको जाना है घर के बाहर और most important है तो जाईए मगर सुबह के टाइम में जाईए सुबह नहाने के पहले अगर नहाने के पहले जाते है तो बेटर रहेंगा आने के बात सीधा वात्रूम में जाईए और नहा की बाहर निकले अगर आ मास लेकर जाए और सानीडाइजर लेकर जाना मत बुलिए कुझा करना जरूरी है कहीं भी हपन चूत है और नाग और कान को हाथ ना लगाए बाहर जाये तो आठवी बात यह हैं कि आप जब भी कप्ड़े धोते हो गरम पानी करके धोई और आपके पास में अगर डेटाई हो तो एक डेटोल का लिक्वीड आता है वो डेटोल लिक्वीड लाए और एक जख्कन उसमें डालके उसको भीगो के रखे गरम पानी में और उसके बाद में दो रहें बेटर रहें तो नववी बात नववी बात तो यह है कि आपकी घर की क्लीनिंग सबसे इंपोर्टन्ट है घर की जितनी हो सके उतनी क्लीनिंग करें और सबसे ज्यादा जो अपने घर के टाइल्स है फर्शी है उसको पोच्टे रही है और अगर आप पोच रहे हो तो यह फिनायल आता है साट सत्तर रुपे का तो फिनायल एक ढकन डालके पोचिए रोज पोचेंगे तो बहुत बे की बात है और आप अगर नहीं करेंगे तो कुछ फायते की बात हीgestive की सबसे लास्ट बात है जितने ज्यादा हो सके उतना सोश्याल डिस्टेंसिंग मेंटेंट करें कि इसका एकई रामबान इलाज है कि आप жितना लोगों से दूरी बनाए रखे उतना सही है जो मैंने लो किसको है किसको नहीं है कोई कोई आत्मी फीड भी रहता है पर उसको संक्रमन हो सकता है तो सोशल डिस्टरंसिंग मेंटेन करना बहुत ही इंपोर्टन बात है जितना हो सके उतना घर से बाहर निकलना जाना है जाना है तो अकेले जाना है और जितना हो सके उतना सोशल डिस्ट जाएंगी तो वेस्ट मत जाने तो फैम थैंक्यू सो मच आज का तो व्लॉग इतना ही था और मैंने जैसे कि बताया था फिछले व्लॉग में कि मुझे कोई भी अच्छा कंटेंड अगर कोई सजेस्ट करता है तो मैं उसके फोटो के साथ में नाम लेकर उसका इसमें इंट्र कि मैंने मैंने हैपी रिटन्स आपड़े बार के अशिट्स रहा अशिट्स बोल आनि कजी तरी फूख खाऊंद तो उसका बड़े विए तो बड़े विशेश करिए और अगर आप न्यूस देख रहे तो बहुत सारे फेक न्यूस है फेक चैनल से उसमें बहुत सारी बाते इदर उदर की बताते और लोग उसको फॉर्वर्ट करते तो यह बहुत गलत बात है उसमें से गलत फैमी बहुत बढ़ती है तो बेस्ट है कि आप जो अभी इंडिया में फर्स चैनल चल रहा है आज तक तो जो आज तक वाले वह बहुत सोच समझके और पूरा सर्वे करके अपना चैनल चलाते इसलिए वह नंबर वन चैनल है तो मैं रिकमेंड करूंगा वही चैनल आप देखे और उसकी लिंक मैं डिस्क्रिशम में दे दूंगा तो अलग से आप कुछ डाउनलोड करनी की जरूरत नहीं यूटूब पे भी लायू आता है वो चैनल तो लायू द डाउनलोड करके उसमें अपने को नंबर डालना है खाली और उसको रजिस्टर करना उसके बाद में उसमें बहुत सारी चीज़े है न्यूज है उसके बाद में प्रिकॉशन्स है मैंने जो भी बता ही वही और उसके साथ में सबसे बेस्ट है कि वह जीपेस लोकेशन ट्रै करता है जैसे कि अपन जहां पर है उसकी लोकेशन ट्रैक करके अपने आसपास कितने दूर पॉजिटिव पेशन्ट है और अपने को अलट करते रहता है तो बेस्ट है उसकी भी आप की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपक वीडियो बनाऊंगा और आपका भी इंट्रोटिक्शन दूंगा उसमें तो गाइज मुझे कंटेंट दीजिए सजेस्ट कीजिए अगर आपका कंटेंट सही मच लगता है तो मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा और बहुत मैनत करूंगा तो गाइज थैंक्यों आज के लिए वसी इतना है स्टे होम, स्टे सेफ